बाबा साथ डॉक्टर अंबेटकर ने कहा कि यह मंदर जाने वाली भीड जिस दिन बिद्याले जाने लगीगी इस भारत को सोने के चडिया बनने से कोई रोक नहीं सकता और बिद्याले जाने वाली भीड को मंदर और मस्जित के नाम पर लड़ाया जारा है मुसल्मान इस मुल्क के खत्रा है बताओ इस देश्ट बीसी समाज के लोगों तुमारे मंडल कमिशन का विरोध किसी मुसल्मान ने किया क्या रोहित विमुला पाहिल तड़वी के खिलाफ कोई मुसल्मान खड़ा था क्या आपका लिटरल इंट्री में रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है ये कोई मुसल्मान छीन रहा है क्या सरकारी सिक्षा और सरकारी नोकरी को प्राइवेट हातों में बेच कर आपका अरक्षण खटम कर दिया गया ये कोई मुसल्मान कर रहा है क्या आपके बच्चों की सिक्षा को प्राइवेट हातों में बेच करके हमबानी अडानी का गुलाम मना दिया गया लाखों रुपए में डिगरियां भी केंगी जिसकी जेब में पैसा होगा उसके बच्चे पढ़ेंगे जिसकी जेब में पैसा नहीं होगा उसके बच्चे नहीं पढ़ेंगे ये कोई मुसल्मान कर रहा है क्या और आपको अचानक आके बताया जाता है कि 80% हिंदूओं एक हो जाओ क्योंकि मुसल्मानों से खत्रा है हरे मैं आपसे कहने आया हूँ 90% इस मुल्क के कमेरा लोगों हाथ से श्रम करने वाले लोगों एक हो जाओ ये 10% लुटेरा लोगों से आपके बच्चों के भविश को खत्रा है और केवल सिक्षा बचाओ मैं इस देश के नेताओं के लिए कहना चाहता हूँ अगर इस देश में हिंदू धरम खत्रे में है तो हमिशा का बेटा जैशा हिंदू धरम बचाने क्यों नहीं जाता अगर इस देश में मंदिर और मस्जित के लड़ाई लड़नी है तो जितने इनके सांसत बिधायक हैं उनके बच्चे क्यों नहीं जाते आपको पता होना चाहिए कि ये बड़े-बड़े नेताओं और उद्योकपतियों के बच्चे बिधेश में पढ़ाई करते हैं और हमारे आपके घरों के बच्चों को सरकारी स्कूल भी नहीं नसीब होता है और आपके बच्चे जब सिक्षट नहीं होते तो अचानक कोई आकर कहता है कि धरम खत्रे में है आपका बच्चा धरम बचाने चला जाता और आपका परिवार लुट जाता है और जो लड़ा रहा है उसका परिवार आबाद हो गया वो एक चुनाओ जीता अगली बार दूसरा चुनाओ जीतेगा तीसरी बार तीसरा चुनाव जीतेगा